दोस्तों, इंडिया का एशियन गेम्स के अंदर अच्छा प्रदर्शन कंटिन्यूसली जारी है। आप यहाँ पर देख पाओगे कि इंडियन टीम के द्वारा मेंस हॉकी के अंदर गोल्ड मेडल कल जीता गया। तो हमारी आशा यही है कि आने वाले दिनों के अंदर जो बचे हुए हैं उनके अंदर भी हम और बहुत सारे मेडल्स यहाँ पे एशियन गेम्स के अंदर जीत कर आएँ। बाकी अगर आप और न्यूज़ की तरफ चलोगे तो ज़्यादातर न्यूज़ आप देखोगे कि हमने ऑलरेडी Discuss कर रखी है। पिछले दिनों के अंदर हमने बिहार की जो कास्ट सर्वे डेटा था उसके रिगार्डिंग डिस्कशन भी किया था। इसके रिगार्डिंग एक अपील थी एक तरह से कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर गई थी कि इसके ऊपर एक स्टे लगाया जाए, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको मना कर दिया कि नहीं, स्टे वगैरह यहाँ पे नहीं लगेगा, आप एक स्टेट गवर्नमेंट को या किसी भी गवर्नमेंट को रोक नहीं सकते कोई डिसीजन लेने से। तो यहाँ पर अगर कोई डेटा के रिगार्डिंग इशू होगा तब फिर उसको सुप्रीम कोर्ट या बाकी कोर्ट्स उसको कंसिडर करेंगे। उसी तरह से ये न्यूज़ लीक वाला मुद्दा भी हम ऑलरेडी Discuss कर चुके हैं। सिक्किम के अंदर देखो कंसर्न्स अभी भी जारी हैं, ठीक है ना। टोटल डेथ टोल है जो 25 तक पहुंच गई है एंड अभी भी 143 प्लस लोगों की जो सर्च है वो जारी है। तो डेट है आज की 7 अक्टूबर 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं, Discuss करते हैं। देखो कल मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग थी, मैंने I think 2 दिन पहले आपको एक क्वेश्चन भी दिया था, इसीलिए दिया था क्योंकि इनकी मीटिंग होने वाली थी। तो कल इनकी मीटिंग हो चुकी है, अब हमें Discuss करना है कि आखिर ये मुद्दा इन्होंने क्या डिस्कशन किया। पहली बात तो इन्होंने क्या रखा है, स्टेटस को। स्टेटस को का मतलब होता है बदलाव ना करना, ठीक है ना, कोई चेंज यहाँ पे नहीं किया गया है। की रेट का मतलब यहाँ पे दरअसल में मतलब होता है इसका रेपो रेट। तो रेपो रेट जो पहले था ना, बेसिकली वही रेपो रेट यहाँ पे है। अगर मैं थोड़ा आपको नंबर्स के अंदर लेके चलूँ तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि रेपो रेट को अनचेंज रखा गया है एट 6.5%, ठीक है ना। रेपो रेट आप जानते ही होंगे, वो रेट जो उस रेट के ऊपर आरबीआई पैसा बैंकों को लेंड करता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इन्होंने ये बढ़ाया नहीं या कम नहीं किया, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं हमें महंगाई को भी कंट्रोल करना है, इन्फ्लेशन को भी कंट्रोल करना है, एट द सेम टाइम हमें ग्रोथ भी प्रमोट करनी है। अगर मान लो हम रेपो रेट को बढ़ाते हैं, उससे कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन तो कंट्रोल हो जाएगा पर ग्रोथ नीचे आ सकती है। ऑन द अदर हैंड अगर रेपो रेट को कम करेंगे तो महंगाई एक बहुत बड़ा मुद्दा बन के सामने आ सकती है। तो इसलिए अभी फिलहाल के लिए रेपो रेट को यहाँ पे 6.5% ही यहाँ पे रखा गया है। उसी तरह से अगर आप नोटिस करोगे जो एसडीएफ है, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, वो भी 6.25% ही है और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी 6.75% ही है। ये क्या होते हैं, I hope आपको आइडिया होगा। एमएसएफ एक तरह का पीनल रेट होता है, ठीक है ना, ओवर एंड अबव जो होता है उसके ऊपर। एंड एसडीएफ जो होता है ना, ये एक्चुअल में क्या होता है कि अगर बैंक अपना पैसा पार्क करते हैं आरबीआई के अंदर, उसको एसडीएफ बोलते हैं। और यहाँ पर कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का यूज नहीं होता। आप लोग सोच रहे होंगे सर ये तो रिवर्स रेपो रेट हुआ। हाँ जी देखो हुआ रिवर्स रेपो रेट ही, पर रिवर्स रेपो रेट के अंदर क्या होता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज साथ में देनी पड़ती हैं, ठीक है ना, जब ये चीज होती है। पर यहाँ पर स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी के अंदर वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह यहाँ पे नहीं रखी जाती। तो काम वही है कि कहीं ना कहीं जो बैंक है ना, अपना एक्सेस जो पैसा है वो पार्क कर देते हैं अपना आरबीआई के पास, उसको बोलते हैं एसडीएफ। तो रेपो रेट 6.5%, एसडीएफ आपका 6.25%। बाकी आप और भी नंबर्स दे सकते हो, जैसे सीपीआई इन्फ्लेशन का ये बताया है 5.2%। उसी तरह से जो बाकी कहीं ना कहीं हमारी ग्रोथ रहेगी वो 6.5% के आसपास रहेगी, ऐसा यहाँ पर आरबीआई के द्वारा बोला गया है। कुछ ना टर्म्स आई हैं आपके न्यूज़पेपर के अंदर, मैं उन टर्म्स को एक्चुअली खासकर Discuss करना चाहता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप नोटिस करोगे पहला इन्होंने यहाँ पे वर्ड आया है हेडविंड वगैरह का। अब समझना इस चीज़ को कि हेडविंड, टेलविंड ये होती क्या है। एक ज्योग्राफी एस्पेक्ट से समझते हैं, इकोनॉमी एस्पेक्ट पे आएंगे पर पहले ज्योग्राफी एस्पेक्ट से समझो। मान लो ये कोई प्लेन जा रहा है, ठीक है, इसके पीछे से, पीछे मतलब टेल वाली साइड से अगर इसको हवा मिलती है, ठीक है, तो क्या लगता है ये एरोप्लेन तेजी से उड़ेगा या कम स्पीड हो जाएगी? ऑब्वियसली देखो ये मूव कर रहा है एरोप्लेन इस साइड के अंदर, अगर पीछे से हवा आ रही है ना तो इसकी स्पीड तेज हो जाएगी, इसको बोला जाता है टेलविंड। अगर मान लो हवा आ रही है इसके अपोजिट डायरेक्शन से, मतलब ये जा रहा है इस डायरेक्शन के अंदर और यहाँ पे हवा आ रही है सामने से, तो कहीं ना कहीं इसको एक रेजिस्टेंस मिलेगी ना, तो कहीं ना कहीं इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी। तो ऐसी चीज को क्या बोलते हैं हम, हेडविंड। ये ज्योग्राफी के टर्म्स है, ठीक है। अब यही ज्योग्राफी के टर्म्स अगर हम इकोनॉमी के अंदर लगाना चाहें वो कैसे सर? जैसे फॉर एग्जाम्पल हमें बढ़ानी क्या है, हमें बढ़ानी है ग्रोथ, ठीक है। अब ग्रोथ बढ़ाएंगे तो कुछ चीजें ऐसी होंगी ना जो आपकी ग्रोथ को हेल्प करेंगी और कुछ चीजें ऐसी होंगी जो आपकी ग्रोथ को रिस्ट्रिक्ट करेंगी। सर ऐसी कौन सी चीजें आ गई? जैसे फॉर एग्जाम्पल रशिया यूक्रेन का मान लो क्राइसिस हो गया, जो कि हो भी रखा है, तो इससे क्या होगा, इससे इकोनॉमी को दिक्कत आएगी। कुछ कंट्रीज के बीच में कुछ जियो पॉलिटिकल टेंशन हो जाती है, कहीं लड़ाई हो जाती है, कहीं युद्ध हो जाता है, कुछ कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आ जाता है। ये सारी चीजें क्या हैं, ये आपकी ग्रोथ को बढ़ने से रोक रही हैं, ये सामने से आपको रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है आपकी ग्रोथ को। इन तरह की चीजों को बोलते हैं हम हेडविंड बोलते हैं। Getting the point. On the other hand कोई ऐसी चीज जो आपकी ग्रोथ को प्रमोट करे उसको बोलेंगे टेलविंड। अगर मान लो कुछ कंट्रीज के बीच में कुछ अच्छे रिलेशन बनते हैं या फिर कहीं ना कहीं कुछ अच्छे ट्रेड पैक्ट साइन होते हैं जिससे उस उन कंट्रीज की इकोनॉमी को फायदा होता है, उनको ग्रोथ प्रमोट होती है, उनको बोल देते हैं हम टेलविंड। तो यहाँ पे टेलविंड आप बोल सकते हो उस डायरेक्शन में मूव करना। तो I hope ये हेडविंड क्या होता है, टेलविंड क्या होता है, ये समझ गए होंगे। साथ में ना हमारे जो आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांत दास जी, कुछ और भी उन्होंने शब्द यूज करे। इन्होंने एक वर्ड यूज किया ट्विन बैलेंस शीट और ट्विन बैलेंस स्ट्रेंथ के बारे में। इसको मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो आज से ना आप दस साल या इसके आसपास जाओ तो एक्चुअल में उस टाइम के ऊपर ना हमारी सिचुएशन खराब थी। हमारी सिचुएशन का मतलब हमारे बैंकों की जो हालत थी ना वो मेजरली खराब थी। होता क्या था ना कि मान लो बैंक ने किसी कॉर्पोरेट को लोन दिया, अब कॉर्पोरेट मान लो किसी भी कारण की वजह से वो जिस प्रोजेक्ट के लिए उसने लोन दिया था वो प्रोजेक्ट वो फुलफिल नहीं कर पाया, तो होगा पता क्या, कॉर्पोरेट बैंकों को पैसा रिटर्न नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब कॉर्पोरेट की हालत खराब हो गई है बिल्कुल, और बैंकों को बैंक पैसा बैंकों का पैसा वापस नहीं आया, तो कहीं ना कहीं बैंकों का नॉन परफॉर्मिंग एसेट वो बढ़ता रहा। एट द सेम टाइम अगर बैंकों ने दोबारा इनको पैसा देना है तो कहीं ना कहीं इनको बहुत बहुत महंगे रेट के ऊपर पैसा मिलेगा, उनका कॉस्ट ऑफ डेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब इतना ज़्यादा इन्होंने लोन ले लिया ना कॉर्पोरेट्स ने, इनको हम बोलने लग गए ओवर लेवरेज्ड, कि ज़रूरत से ज़्यादा इन्होंने अपने पास लोन ले रखा है, और इतना लोन ले रखा है तो कहीं ना कहीं उसको रिटर्न ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पैसा कितना ज़्यादा इंटरेस्ट ही देना पड़ेगा उसका। तो यहाँ पर हुआ पता क्या, दो जगह की बैलेंस शीट बहुत खराब होगी। बैलेंस शीट का मतलब जहां पर आप एसेट लाइबिलिटीज और बाकी चीजें देखते हो। होता क्या था ना, बैंकों की हालत भी खराब थी एक तरफ, और कहीं ना कहीं हमारे जो कॉर्पोरेट्स थे वो ओवर लेवरेज हो गए थे। तो दोनों की, इन दोनों की सिचुएशन खराब होना is known as twin balance sheet problem. बाद में कहीं ना कहीं हमारे जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर्स थे, ठीक है, जो बाद में एक्स हो गए, तो इन्होंने और यहाँ पे ऐड कर दिया। इन्होंने बोला कि बैंक तो है ही है, आपकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज तो है ही है, उसके अलावा आपकी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और रियल एस्टेट। तो इन्होंने बोल दिया इसको फोर बैलेंस शीट प्रॉब्लम, क्योंकि आप जानते हो एक टाइम आया था जब एनबीएफसी की हालत भी बहुत खराब थी, आपके रियल एस्टेट सेक्टर की हालत भी बहुत खराब थी, तो इस तरह से इसको फोर बैलेंस शीट प्रॉब्लम बोल दिया गया था। तो ये आपको ना सेक्टर्स का ध्यान रखना चाहिए। अभी शक्तिकांत दास जी ने ये बोला है कि भैया ये जो हमारे सेक्टर्स कुछ खराब चल रहे थे ना, जैसे ट्विन बैलेंस शीट जहां बैंक और कॉर्पोरेट्स की बात करी, आज के समय के ऊपर हालत उनकी बहुत बेहतर हो चुकी है। आज के टाइम के ऊपर बैंकों के जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है वो कंपैरिजन में अगर आप देखोगे 2017-18 के, वो काफी बेहतर हालत में है। उसी तरह से कहीं ना कहीं हमारे जो कॉर्पोरेट है ना उनकी हालत भी बहुत बेहतर है। तो यही इन्होंने बात करी है, हेल्थियर बैलेंस शीट हो चुकी है, इसी को इनको उन्होंने क्या बोला है, twin balance sheet advantage. I hope इस पर्टिकुलर चीज का भी आप मीनिंग समझ गए होंगे। बाकी आप जानते होंगे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मतलब, तो यहाँ पर हमारे पास छह मेंबर्स होते हैं, तीन आते हैं आरबीआई की तरफ से, तीन आते हैं हमारे जो सरकार नॉमिनेट करती है। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने I think परसों ही आपके साथ एमसीक्यू भी Discuss किया था, तो आप उसको भी जाके देख सकते हो, राइट। इसी तरह से कंटिन्यूसली फॉलो करोगे, I am sure आपको बहुत हेल्प मिलेगी ही मिलेगी। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, इज नोबेल प्राइज लिटरेचर 2023। आप जानते हो हम लोग हर रोज एक एक जो नोबेल प्राइज होता है उसको Discuss करते रहते हैं। अभी जो हुआ है ना नोबेल प्राइज लिटरेचर में जो मिला है वो किसको मिला है, नॉर्वेजियन ऑथर है जॉन फॉस। अब एक्चुअल में इनको यहाँ पे नोबेल प्राइज आखिर मिला क्यों है, क्योंकि देखो एक्चुअल में जो इनका जो लिखने का तरीका है ना वो अपने आप में बहुत ही बढ़िया तरीका है, बहुत ही इनोवेटिव ढंग के अंदर इन्होंने बहुत सारे प्लेज प्रोज लिखे हैं और इनकी कोशिश रहती है कि जो अप, जो आवाज़ दे पाए किसको, जिनकी आवाज़ जो जो बोल नहीं सकते बेसिकली उनको यहाँ पे आवाज़ देते हैं, इसलिए इनको यहाँ पे दिया गया है। एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे इन्होंने 40 से भी ज़्यादा प्लेस लिखे हैं और बहुत सारे इन प्लेस को ना थिएटर के अंदर परफॉर्म भी किया गया है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप नोट कर पाओगे ना, इनका जो लेटेस्ट वर्क है सेप्टोलॉजी, इसके अंदर इन्होंने एक यूनिक चीज करी है कि आप नोटिस करोगे तो लगभग इन्होंने 1250 पेजेस लिखे हैं इसके अंदर और कहीं पर भी फुल स्टॉप नहीं आया, ठीक है ना। ऐसा बोला जाता है तो अपने आप में बहुत ही एक यूनिक तरह का इनका स्टाइल है, इनोवेटिव ढंग का तरीका है। इसी चीज को क्या बोलते हैं, फॉस मिनिमलिज्म बोलते हैं। यानी कि कहते नहीं है कई बार कि कम शब्दों के अंदर बहुत सारी चीजें बोल जाना, तो एक्चुअली इनका राइटिंग स्टाइल कुछ वैसा ही है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे, जो मैं बोल रहा था अनसेबल को कहने की बात है, तो जैसे इन्होंने कई बार बात करी है कि एक पर्सन का जैसे डॉग उससे दूर हो जाता है तो उस पर्सन को कैसा फील होता है, इस तरह की चीजें, किसी इंसान के अंदर क्या क्या चेंजेस आते हैं लाइफ के अंदर जब वो बड़ा होता है, इस तरह से इनको बहुत सारे इन्होंने एग्जाम्पल्स देते हुए अपनी जो अलग अलग राइटिंग्स है ना उनको यहाँ पे लिखा हुआ है। इनका अगर आप बताओगे तो एक ऐसा बोला जाता है कि कई बार होता नहीं कि किसी चीज को पढ़ के इंसान खुदा के साथ मतलब जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो इनकी बहुत सारी राइटिंग्स को एक डिवाइन एक्सपीरियंस के साथ भी यहाँ पे जोड़ा गया है। इनके कुछ मेजर वर्क्स आप देख पाओगे, इनका नाम याद कर लेना, बोट हाउस हो गया, मेलंकली वन एंड टू हो गया, सेप्टोलॉजी हो गया, ये कुछ इनके बहुत ज्यादा फेमस वर्क है। फॉस मिनिमलिज्म को भी आप यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। अब एक्चुअल में ना जो इनकी जो लिटरेचर है उनको नाइनॉक्स लिटरेचर बोला जाता है, ठीक है। तो ये वर्ड भी आप ध्यान में रखोगे। इनको कई बार ना न्यू हेनरिक इब्सन भी बोला जाता है, एक नॉर्वेजियन प्ले राइट है, उनके ऊपर यहाँ पे इनको ये नाम भी बताया गया है। अकेडमी के द्वारा इसको ये जो नाम है तारजे विसाव, जो कि बहुत बड़े नॉर्विक नॉर्स्क लिटरेचर के अंदर रहे हैं, उनके साथ भी यहाँ पे कंपेयर किया गया है। I know कुछ ये वर्ड्स याद करें थोड़े मुश्किल हो सकते हैं, बट एक बेसिक आइडिया इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। नोबेल प्राइज लिटरेचर 2022 की बात करें पिछले साल की, तो एक फ्रेंच फेमिनिस्ट थी आइकन एनी एर्नॉक्स, इनको यहाँ पे मिला था क्योंकि कहीं ना कहीं इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया था, काफ़ी करेज वगैरह इन अपनी राइटिंग के अंदर शो किया था, तो इसके लिए इनको मिला था। तो एक बेसिक आइडिया रखो, ठीक है। मुझे पता है कि इनकी राइटिंग्स बहुत ज़्यादा ध्यान रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बट एक राइटिंग्स स्पेशली इन्होंने क्या क्या वर्क्स लिखे हैं, ये तीन वर्क्स तो आप बिल्कुल भूलिएगा ही मत। आगे चलते हैं, Discuss कर लेते हैं छत्रपति शिवाजीज वाघ नाख के बारे में। एक्चुअल में क्या हुआ ना, हमारी जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उन्होंने एक एमओयू साइन किया है आपके जो एक म्यूजियम है लंदन के अंदर, विक्टोरिया एंड एल्बर्ट म्यूजियम, ताकि कहीं ना कहीं जो छत्रपति शिवाजी का वाघ नाख है उसको लेकर आ पाए वापस, ठीक है। अब ये वापस इंडिया में आने वाला है। देखो इस चीज को बोलते हैं वाघ नाख। एक्चुअल में ना आपको मैं थोड़ी स्टोरी समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आप इस स्टोरी थोड़ा स्टोरी में जाओगे तो आप जानते हो कि जो छत्रपति शिवाजी है उनका कहीं ना कहीं कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा रहा है। अब जो एक पर्सन था अफजल खान, ठीक है ना, अफजल खान का अगर हम नोटिस करेंगे तो अफजल खान कौन था, बीजापुर का जो आदिल शाही डायनेस्टी थी उसका जनरल था, हमें यहाँ पे अफजल खान देखने को मिलता है। अब अफजल खान ने क्या किया था ना, बहुत सारे हिंदूज के ऊपर बहुत जुल्म किए थे एंड साथ ही साथ जो शिवाजी के भाई थे उनको भी मारा था। जो शिवाजी के बड़े भाई थे ना उनको भी यहाँ पे इनको किलिंग करी गई थी, किसके द्वारा, अफजल खान के द्वारा। तो बीच में ना एक टाइम आता है जब कहीं ना कहीं जब इस तरह के अत्याचार इनके बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, उस टाइम के ऊपर क्या होता है ना, शिवाजी और अफजल खान के बीच में एक मीटिंग होती है। अब इस मीटिंग के अंदर शिवाजी बहुत गुस्से में होते हैं, वो चाहते हैं कि इसको मार दें। तो एक्चुअल में क्या होता है ना, वो इस तरह से अपने हाथ के ऊपर, ठीक है ना, इस वाघ नाक को लगा के जाते हैं और एक्चुअल में ना ये छुप जाता है। आप समझने की कोशिश करो, आप बाहर से इसको देखोगे ना वाघ नाक को तो ऐसे दिखेगा बस, अंदर क्या है, अंदर इस तरह से आपके ये बड़े बड़े इस तरह से आपके वो होंगे, ठीक है ना, जैसे टाइगर क्लॉज भी बोलते हैं। तो इस तरह से ये गए और इस तरह से इन्होंने अफजल खान को ऐसे मार दिया, गेटिंग it. और इसके ऊपर इन्होंने मतलब ऐसा भी बोला जाता है कि इन्होंने पॉइजन भी लगाया हुआ था। तो हुआ क्या कि जैसे ही उनका ब्लड निकला, साथ ही साथ पॉइजन था, जहर था उसके ऊपर लगा हुआ, एंड इस तरह से अफजल खान को मार दिया गया। पर एक्चुअल में बोला जाता है कि अफजल खान को मारना कोई आसान काम नहीं था, क्योंकि अपने आप में बहुत ही लंबा चौड़ा व्यक्ति था इस तरह से। बट कहीं ना कहीं शिवाजी ने इसके थ्रू, वाघ नाग के थ्रू इसको यहाँ पे मार दिया। तो वाघ नाग की ये पूरी स्टोरी इस तरह से वर्क करती है। तो इसको ना आप देखोगे ये जैसे ना शेर शिकार नहीं करता, टाइगर क्लॉस इसको इसलिए टाइगर क्लॉस के नाम से भी जाना जाता है। तो पर्सनल डिफेंस के लिए आप आसानी से इसको छुपा भी सकते हो अपनी स्किन, ठीक है ना, और अपने पास, और ये स्किन हो गया, फ्लैश हो गया, उसको आसानी से चीर सकता है। तो ये सारी चीज़ों के लिए इसको यूज़ किया जाता था। थोड़ा सा बात करें छत्रपति शिवाजी की, तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि इनको फाउंडर माना जाता है मराठा एम्पायर का, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट ये वॉरियर रहे हैं, ये तो आप हिस्ट्री बुक्स में अच्छे से पढ़ते भी हो। तो इन्होंने जब ना आदिल शाही सल्तनत बीजापुर की जो डिक्लाइन हो रही थी, कहीं ना कहीं उससे अपना एक एनक्लेव कार्व आउट किया एंड अकॉर्डिंगली जो मराठा एम्पायर है उसके बाद काफी प्रॉस्पर करता रहा। अब यूपीएससी ना कई बार क्वेश्चन पूछ लेती है कि इनके जो कंटेम्प्रेरी कौन थे, तो एक आपको चीज ध्यान में रखनी है कि इस टाइम के ऊपर जो संत रामदास थे या रामदास स्वामी जी कह सकते हो या समर्थ रामदास भी इनका नाम बोला जाता है, उनके कंटेम्प्रेरी थे।
बहुत इंपॉर्टेंट संत रामदास जी ना हिंदू सेंट रहे हैं, ठीक है ना, पोइट राइटर, बहुत इन्होंने इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया है। लॉर्ड राम एंड हनुमान के डिवोटी थे एंड कहीं ना कहीं पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इन्होंने यहाँ पे पूरा यहाँ पे इनको विजिट भी किया है एंड बाद में जो लोकमान्य तिलक है उनको काफी इन्फ्लुएंस भी यहाँ पे किया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है विद रिगार्ड्स टू आपके संत रामदास जी, तो ये पॉइंट्स भी आपको पता होने चाहिए। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, freedom on the net 2023, the repressive power of artificial intelligence. पहली बात तो ये समझो कि फ्रीडम हाउस के द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई, freedom on the net 2023 repressive power of artificial intelligence. ये दरअसल में ना एक तरह की नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, वॉशिंगटन बेस्ड हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। तो उसके द्वारा ये रिपोर्ट दी गई। अब इसके अंदर ना इन्होंने बड़ी ही इंटरेस्टिंग बातें लिखी हैं कुछ कुछ, ठीक है ना, थोड़ी इंडिया के बारे में थोड़ा क्रिटिसिज्म भी है, बट ठीक है, थोड़ा सा इसके बारे में Discuss करते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने ना इंटरनेट फ्रीडम की बात करी गई है 70 कंट्रीज के अंदर, और इन्होंने बताया है कि दुनिया में ना एक्चुअल में इंटरनेट के ऊपर हम बहुत सारी गड़बड़ कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल लोगों की जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन जिसको हम बोलते हैं, उसको ब्लॉक कर दिया जाता है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बहुत ज़्यादा सेंसरशिप लगाई जाती है, वेबसाइट्स के ऊपर, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स के ऊपर आपके कंटेंट को हटा दिया जाता है। इस तरह की बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती हैं। और एक्चुअल में आप अगर आप नोटिस करोगे ना तो यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी यूज़ किया जाता है इस चीज़ के लिए। वो रिपोर्ट इसी के रिगार्डिंग है। तो एआई की मदद से ना क्या किया जाता है, देखा जाता है कि कौन सा, जैसे मान लो मैं आप एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लीजिए ये सरकार है, ठीक है ना, कोई भी एक्स वाई जी कंट्री की, तो इस सरकार ने पता क्या किया, इस सरकार ने यूज़ किया किसका, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। क्या चेक करने के लिए कि मान लो ये फेसबुक है या कोई भी इस तरह की कोई भी वेबसाइट है, क्या ये वेबसाइट सरकार के विरुद्ध तो कुछ नहीं बोल रही? अगर वो बोल रही है ना तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसको अपने आप नोटिस कर लेगी और इस कंटेंट को हटा देगी। समझे इस बात को? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस तरह से यूज किया जा रहा है, ऐसा यहाँ पे रिपोर्ट कह रही है। गेटिंग the point? तो यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर ये बहुत बोली गई है कि 1 से लेकर 100 के बीच में यहाँ पे रेटिंग होती है। तो 100 का मतलब होता है कि वहाँ पे सबसे अच्छी डिजिटल फ्रीडम है और 1 का मतलब होता है वर्स्ट के। तो इंडिया कहाँ पे है सर? इंडिया देखो इन रिपोर्ट के हिसाब से कहीं ना कहीं बीच में है, तो 50 इंडिया का यहाँ पे, अ, इंडिया को 50 यहाँ पे, अ, पॉइंट्स यहाँ पे हैं। On the other hand Iceland की बात करो तो वहाँ पर 94 हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। चाइना और म्यांमार के अंदर हालत सबसे ज़्यादा खराब है और वो आप समझ भी सकते हो, ठीक है ना, म्यांमार के अंदर जो चीज़ हमें देखने को मिली, तख्ता पलट देखने को मिला, चाइना के अंदर लोगों के पास एक तरह से बोलने की आज़ादी नहीं है, तो इंटरनेट फ्रीडम तो कहाँ से ही होगा, राइट। डिजिटल रिप्रेशन की अगर हम बात करें तो ईरान की इन्होंने खासकर बात करी है कि ईरान के अंदर शटडाउन हो गया इंटरनेट का, ये चीज़ें बहुत सारी हुई हैं, पूरी दुनिया में भी ये चीज़ हमें देखने को मिली है। उसी तरह से इलेक्शंस हो गया, डिजिटल रिप्रेशन हो गया, जब भी इलेक्शंस वगैरह आते हैं तो कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें ब्लॉक वगैरह ज़्यादा होती हैं। इंडिया के केस में इन्होंने क्या बोला है, इंडिया के केस में इन्होंने बोला है कि सरकार की तरफ से, ठीक है ना, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो पॉलिटिकल, सोशल और रिलीजियस कंटेंट को यहाँ पे हटाया गया है। देखो एक्चुअल में ना क्या है कि थोड़ा सा इंडिया की इन्होंने क्रिटिसिज्म किया है, बट कहीं ना कहीं हमें अपने मेंस के अंदर ऐसा नहीं लिखना है कि ऐसा चीज़ चल रही है, आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए इसके बारे में, बट अदरवाइज आप बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म मत लिखना गवर्नमेंट के बारे में। यहाँ पर देखो इन्होंने थोड़ा ज़्यादा क्रिटिसिज्म कर दिया, पर एक बेसिक आइडिया आप रख सकते हो कि हाँ इंडिया के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, कहीं ना कहीं हमारी कंट्री की सॉवरेनिटी हो गया, हमारी कंट्री की इंटीग्रिटी हो गया। But at the same time freedom of speech and expression होनी चाहिए, बट सॉवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर डेफिनेटली कोई कंटेंट है जो इंडिया की सॉवरेनिटी को, इंडिया की इंटीग्रिटी को यहाँ पे हैम्पर करता है, तो वो हमें हटाना ही पड़ेगा। बट अगर कहीं ना कहीं आप ऑपोजिशन की आवाज़ को चुप कराने के लिए कर रहे हो तो वो बात गलत हो जाती है। Getting it? तो आपको थोड़ा सा क्रिटिसिज्म अगर करना है ना तो बहुत ही सोच समझ के करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि जैसा इन्होंने थोड़ा ज़्यादा क्रिटिसिज्म कर दिया है, राइट। आगे चलते हैं, Rani Durgavati fifth, five hundred birth anniversary, इसके बारे में थोड़ा हम समझ लेते हैं। देखो, प्रधानमंत्री जी के द्वारा भूमि पूजन किया गया यहाँ पे वीरांगना रानी दुर्गावती स्मारक और उद्यान कहाँ पर, जबलपुर के अंदर। तो ये चीज़ आपको थोड़ा पता होनी चाहिए। मैं थोड़ा ना आपको डायरेक्टली इनकी स्टोरी समझा देता हूँ, ऑल्दो आपने हिस्ट्री के अंदर पढ़ा भी हुआ। एक्चुअल में हुआ क्या था ना, जो रानी दुर्गावती है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट फिगर रही है। जो चंडेल डायनेस्टी आपको देखने को मिलती है ना, वहां पर इनका बर्थ होता है। अभी आज के टाइम के ऊपर जो आपका यूपी वाला एरिया है ना और थोड़ा सा एमपी वाला एरिया, वहां पर इनका जो रीजन है वो इस एरिया के अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और आप जानते भी होंगे जो बहुत ही फेमस आपका जो खजुराहो टेम्पल्स हैं वो किसने बनाए थे, वो चंडेला डायनेस्टी नहीं, एक्चुअली इलेवेंथ सेंचुरी के अंदर इनको बनाया गया था। चलो ये बात तो ठीक है। बाद में क्या होता है ना, रानी दुर्गावती जी का शादी हो जाती है। इनकी शादी होती है गोंड ट्राइब के एक आ, होते हैं, मतलब किंग के बेटे दलपत शाह, उनके साथ इनकी शादी हो जाती है। ठीक है, सारी स्टोरी मैंने लिखी हुई है इन स्लाइड्स के अंदर, बट एक आइडिया रखो कौन सा, कौन सी ट्राइब थी, गोंड ट्राइब। पर थोड़े टाइम बाद ही ना दलपत शाह की हो जाती है मौत। फिर कहीं ना कहीं इनका जो बेटा होता है दलपत शाह और रानी दुर्गावती का, वीर नारायण, वो बन जाता है एक तरह से किंग। अब बच्चा है यार वो तो, ठीक है ना, तो एक्चुअल में रूल कौन कर रहा है, रूल आपकी रानी दुर्गावती ही कर रही हैं। एक्चुअल में वो काफी बहादुरी के साथ यहाँ पे अपना ना रूल करती हैं। इसी टाइम के ऊपर पता क्या होता है, इनकी चर्चे बहुत ज्यादा हो जाते हैं रानी दुर्गावती के, कि एक तो देखने में काफी, ठीक है ना, सुंदर, plus at the same time कहीं ना कहीं इनकी बहादुरी के चर्चे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो बहुत सारे ना जो हिस्टोरियंस है उन्होंने इसके बारे में लिखा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल जो अबू फजल है, ठीक है ना, उन्होंने भी यहाँ पे इसके बारे में बहुत बातें लिखी हैं, जो इनकी बुक है अकबरनामा, ठीक है, उसके अंदर भी ये चीज़ें लिखी गई हैं। तो होता क्या है ना, जो मुगल एम्पायर है वो यहाँ पर इनके एरिया के ऊपर अटैक कर देते हैं। मतलब अकबर नहीं करते डायरेक्टली, उनकी तरफ से जो ठीक है ना लोग होते हैं, जैसे मुगल गवर्नर होते हैं इलाहाबाद के आसफ खान, वो यहाँ पे इनके ऊपर अटैक कर देते हैं। अब आसफ खान के साथ बहुत सारे लोग होते हैं, अच्छे खासे लोग होते हैं, plus at the same time जो रानी दुर्गावती के भी कुछ you know जो लॉयलिस्ट होते हैं वो भी यहाँ पर आसफ खान के साथ हो जाते हैं। बट तब भी रानी दुर्गावती हार नहीं मानती, वो अच्छे से इनका डटकर मुकाबला करती है। स्टार्टिंग के अंदर क्या होता है, रानी दुर्गावती जीतती हैं, ठीक है ना, इनको हरा देती हैं। फोर्सेस बहुत कम होती हैं इनके पास, रानी दुर्गावती के पास, पर वो तब भी हरा देती हैं। बट बाद में क्या होता है, और लोग आते हैं, मुगल एम्पायर इतना बड़ा था, वहां से और लोग आते हैं, तब कहीं ना कहीं इनको यहाँ पे इस तरह से ये शहीद हो जाती हैं। Getting it? और इनफैक्ट ना यहाँ पे ये खुद शहीद नहीं होती, मतलब एज इन की सामने वाले की गोली से शहीद नहीं होती, ये कहती हैं कि मैं सरेंडर नहीं करूंगी, तो अपने आप को अपनी जो डैगर होती है, उनकी जो कृपान होती है ऐसा बोल लो, उससे अपने आप को खुद को यहाँ पे शहादत दे देती हैं। तो इस तरह की इनकी यहाँ पे स्टोरी रही है। ये सारी स्टोरी मैंने यहाँ पे लिख रखी है, ठीक है ना।
इसके अलावा भी अगर आप नोटिस करोगे, ये जो किंगडम का नाम क्या था, गड़ा कटंग, इस जगह का नाम हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बहुत सारे रिजर्वायर भी इन्होंने कंस्ट्रक्ट किए, रानीताल, चेरीताल, अधरताल हो गया, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने, ठीक है ना, अगर आप नोटिस करोगे जैसे फॉर एग्जांपल इनके दो मिनिस्टर्स थे, आधार कश्यप एंड मान ब्राह्मण, ये कुछ चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं इनका जो मेमोरियल था वो आज के टाइम के ऊपर हमें जबलपुर के अंदर देखने को मिलता है, वो वही सेम जगह है जहां पर इनको शहीदी प्राप्त हुई थी। इसलिए ना इस 24 जून को हर साल क्या सेलिब्रेट किया जाता है, एज बलिदान दिवस या मार्टर्स डे के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है। 2018 के अंदर एक और चीज हुई थी, जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ना, उन्होंने थर्ड इनशोर पेट्रोल वेसल जो था उसका नाम क्या रखा, आईसीजीएस रानी दुर्गावती। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, जिसके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स कहाँ, विशाखापट्टनम के अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। देखो अभी न्यूज़ में एक्चुअली मल्टीपल रीजन की वजह से एक्चुअली मध्य प्रदेश के अंदर ना इलेक्शंस आ रहे हैं बहुत जल्दी, तो ये थोड़ा ना आपको चर्चा में रहेंगे ही, क्योंकि बहुत सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो अपने आप को गोंड ट्राइब के साथ एसोसिएट करती हैं एंड गोंड ट्राइब एक्चुअली बहुत ज़्यादा पूछती है रानी दुर्गावती जी को। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी एक बेसिक आइडिया यहाँ पे होना चाहिए। ये कुछ क्वेश्चन है आज के डिस्कशन बेसिस के ऊपर जिसका आप मुझे आंसर बताओगे। उसी तरह से ना एक क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको मेदाराम जात्रा के बारे में, बहुत टाइम पहले मैंने आपको पढ़ाया था, अभी दोबारा से न्यूज़ में है, तो एक बार कोशिश करना, अदरवाइज मैं फिर कल तो Discuss इसको कर ही लूंगा, कल एज इन मंडे को तो मैं Discuss फिर कर ही लूंगा। उसी तरह से दूसरा आपका Homework रहेगा रिगार्डिंग डायनेमिक इंजंक्शन, ये कल ही पढ़ा था, ईजी क्वेश्चन है, I am sure आप इसको टैकल कर लोगे। कल जो Homework दिया था उसको मैं आपको क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल ग्रीन शिपिंग की बात करें तो ग्रीन शिपिंग का जो एक्सप्रेशन है बिल्कुल करेक्ट है, कहीं ना कहीं मिनिमम रिसोर्सेज को यूज़ करें, मिनिमम एनर्जी को और कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को हमें ठीक करना है, ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सही हो जाती है। उसी तरह से जो दूसरा क्वेश्चन है कि एनी बसंत के द्वारा इंडियन होम रूल सोसाइटी को फॉर्म किया गया था या फाउंड किया गया था, ये बात अपने आप में गलत है। हमने कल श्यामजी कृष्ण वर्मा के बारे में डिस्कशन किया था, तो उन्होंने यहाँ पे इसको फाउंड किया था। तीसरा एनआईआईओ की बात करें, naval innovation and indigenous indigenisation organisation, तो इसका काम क्या है, कहीं ना कहीं डिफेंस के अंदर सेल्फ रिलायंस लेकर आए, इनोवेशन लेकर आए, ये आप में स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाती है, ठीक है। उसी तरह से मैंने आपको एक Homework दिया था विद रिगार्ड्स टू, ये क्वेश्चन था आपका अर्थक्वेक के रिगार्डिंग। देखो अर्थक्वेक की अगर हम बात करें तो आप नोटिस कर पाओगे ये बात पहला कह रहा है कि जितने भी नेचुरल अर्थक्वेक होते हैं तो क्या वो लिथोस्फीयर के अंदर होते हैं? The answer is actually correct, ठीक है ना। जितने भी आपके नेचुरल अर्थक्वेक होंगे वो लिथोस्फीयर के अंदर ही होते हैं। बहुत सारे अर्थक्वेक अलग अलग जगह पे आ रहे हैं, तो इस वजह से हमारे लिए क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब अर्थक्वेक के अंदर भी अगर आप नोटिस करोगे ना, दो टाइप्स हमें देखने को मिलते हैं। एक होता है बॉडी वेव्स हमें देखने को मिलती हैं, एक हमें देखने को मिलती हैं सरफेस वेव्स आपको देखने को मिल जाती हैं। अगर आप नोटिस करोगे बॉडी वेव्स के अंदर भी आपको एक पी वेव हो गया, एक एस वेव हो गया, ये सारी चीजें आप स्टैटिक के अंदर पढ़ते ही हो। जो पी वेव्स इनको क्या बोलते हैं, प्राइमरी वेव्स बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो आपकी सरफेस के ऊपर अराइव करती हैं वो प्राइमरी वेव्स दरअसल में अराइव करती हैं, और एक्चुअल में ना ये काफी सिमिलर होती हैं जैसे कि हमारी साउंड वेव्स होती हैं उसी की तरह।
और एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे तो एक गैसेस के अंदर भी, लिक्विड के अंदर भी, सॉलिड के अंदर भी, सबके अंदर ट्रेवल कर सकती हैं। एस वेव के अगर ऑन द अदर हैंड बात करूं तो ये सिर्फ और सिर्फ सॉलिड मटेरियल के अंदर ट्रेवल करती है, बाकी के अंदर ट्रेवल नहीं करती। तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट भी ठीक है और दूसरा भी ठीक है, ठीक है ना। I am sure आपने पढ़ा होगा, बस थोड़ा सा मैंने क्विकली आपको रिवाइज कर दिया। तो यहाँ पे इसका सही आंसर बनेगा option number C, both 1 and 2। Turmeric की बात करें, देखो ये तो हमने पिछले दिनों के अंदर पढ़ा ही था, ठीक है, टर्मरिक के बारे में। तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है टर्मरिक नेटिव है ट्रॉपिकल साउथ एशिया के, बिल्कुल करेक्ट है, इसको हमने जाना भी था। दूसरी स्टेटमेंट कह रहा है कि जो तेलंगाना है वो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है इंडिया के अंदर। देखो किसी ने कमेंट भी किया था और किसी एक न्यूज़पेपर की क्लिपिंग भी बताई थी। देखो आप बिल-, आप बात ठीक है, पर एक्चुअल में मैं, मैंने जो रिसर्च की ना स्टेटिस्टिका और बाकी जगह पे ऊपर, तो वहाँ पे मुझे महाराष्ट्र मिल रहा है। बहुत सारे न्यूज़पेपर पुराना मुझे लगता है डेटा बता रहे हैं, इस वजह से कुछ जगह कुछ बताया हुआ है, कुछ जगह कुछ इन्फॉर्मेशन है। बट जो मैंने रिसर्च करी है उस हिसाब से मुझे महाराष्ट्र ही मोर प्रोबेबल आंसर लग रहा है, क्योंकि वो 2023 का अपडेटेड डेटा है। पुराना डेटा कुछ जगह न्यूज़पेपर के अंदर आया है जहाँ पे उन्होंने 2022 का डेटा बता दिया है, तो 2022 में आई थिंक तेलंगाना था, पर 23 के अंदर हमें महाराष्ट्र देखने को मिल रहा है, तो इस वजह से सेकंड स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी। तीसरे की बात करें तो गवर्नमेंट ने रिसेंटली अनाउंस किया है, तो ये बात अपने आप में करेक्ट हो जाएगी। तो कितने स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, only 2 are correct, 1 and 3 is correct here, तो यहाँ पे ये आंसर बन जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पर जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.